गणियर और प्रातमिक के लिए महत्त्यपूर्ण युचे सब्सक्राइब लिए तो आपके सेलेक्शन के लिए सबसा ज़्यादा महत्त्यपूर्ण एधuca सिख़ें प्रष्राइब इचिती में मिलेगा नहीं कि पेरेला प्सेंद कि سब्सक्राइब आर्रटम प्रेशवर नहीं मैं उप्रीजार के चीडिये के प्रष्राइब इंधुक्राइब बेख रहे हैं जहाँ भी देख रहे हैं जब आप जरूर दीजएगा उचाहीं नो जोश्प木ष कर दो चलिए लेके दियाना के अंबाला धिले में तोप्रा नमा गाउं में था फिरोसा तुगलक ने इसे दिल्ली मिला है इसी अस्थम पर सातो अस्थम लेट उतक्रण हैं यहां पर इसलिए इस प्रश्ण का जो शही भी खल्प होगा एस प्रश्ण का राइट एंसर होगा जी हां एस आपके लिए महत्रपोने सायद आपको दिख रहा होगा और आप इसे देख भी पारे होंगे ठिक कहरा है कि हर्श के द्वारा कौन से पुस्तक नहीं लिखी गई ध्यान देजेगा नहीं कुछ लोग गल्ती कर देंगे क्योंकि नहीं और हम यहां पे हम लोग प्राहय कन्फ लेकिन मुद्रा राच्छास इनके द्वारा नहीं लिखी गई थी हर्शने प्रीदर्शिका नागानन्द ठीक है अगर आप देखें तो यहां पर नागानन्द रतनावली कि इनकी पुस्तक थी लेकिन यहां पर ध्यान देनी यूग्य है यह मुद्रा राच्छास इनकी पुस्तक नहीं थी तो मेरा प्रशनाप से है कि मुद्रा राच्छा किसकी कृति थी या मुद्रा राच्छास को किस ने लिखा था शभी साथी कॉमेंट करके जरू बताएंगे और अगर आपको लग रहा शभी साथी मित्रों को शेयर जरू करिएगा ठीक है अगर आप पूछा जा रहा है कि सर प्रीदर्श का मजू था नोंने वस्त राच उद्यन की अनंदपूर की प्रणों कथा का वड़न किया था नागानंद बहुत धर्म से प्रभावित रचना है ठीक है चलते हैं अगले जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं बदाई जली से अगर बामियाम में बुद्ध की दो 20 साल प्रतिमा है इस प्रिशन का जवाब देखते हैं यह होगा गांधार कला कौनसी कला गांधार कला है जैसे प्राचीनकार में बहुत धर्म के दो महान के अं मैं उम्मीद करता हूँ यहां तक आप सभी को विसाका दद की मद्रा चक सही जबा ठीक है हम आगे चलना है अगले प्रश्ण की तरफ क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं दिख रहा होगा कहरा है फिरोज तुगलक की विस्था तुगलक सामराज के लिए सबसे अधिक घातक से धुई यहाँ प्रश्ण ऐसे हैं जो सेलेक्सर वाले जो परिक्षा में हुबहु और सीधे सीधे पूछे जाते हैं तो बताएगे क्या होगा सबी लोग फिटापट कोमेंट करें चाहिसे फेस्बूक पर देख रहें चाहिए यूटूब पर देख रहें हैं शेयर करेंगे तो पैसे नहीं कटेंगे लोगों तो फोच जाएगा ठीक है यूकि आप एक मदद इस सीरीज को और बहतर करने में मदद कर सकती है देखें यहाँ पर जागीर प्रथा का पुनर अस्थापना माने फिलोज तुगलक की जागीर प्रथा की पुनर सपना जो था समराज के लिए सबसे घातक सित्थ हुआ ठीक है इसलिए प्रशने का उत्तर डी होगा दच्छिण भारत के उत्तर भारत में भक्तिया अंदुलन किस्टने लाया जल्दी से कमेंट करिएगा और देखें प्रशने का जवाब सभी लोग देजिएगा सभी साथ है चाहिसे फेजबुक पर देख रहे हैं चाहिए यूट्यूप पर बताइए देखें प्रश्ण इमबर पाँच यह स्वावी भ्यकानन प्रश्ण का उत्तर क्या होगा शी इसमें ज्यादा आपको ब्याक्ष्य तो नहीं करूंगा लेकिना इसका जवाब क्या होगा बताएए क्यों होगा स्वामी भीवर करने इसका प्राइट एंसर होगा ठीक है चलते हैं अगले प्रश्णी की तरफ मैं आपका ज्यादार समय नहीं लोगा प्योंकि आपके संख्या कम है तो इसलिए मैं चाहूंगा कि मैं जल्दी सीरीश खतम कर दूं कुतुब मिनार का निर्मार किस के द्वारा पूरा कराया गया धाद्य दिखेगा इसकी निवा ठीकर कुतुबрах ने रखे ओहतले किस्की ते हो इसों की वो खत्व पूरा करानी जिमेदारी इस वीकल्ब के आधार पर देखें लेट इस तो इल्तुत मिश्णे रखी थी, इसने इल्तुत मिश्णे रखी थी, इल्तुत मिश्णे रखी थी, ठीक है, चलिए, आप लोग ज़ल ज़ली कमेंट करिएगा, और दिए के पुष्णे का सभी साथी जवाब दीजेगा, बताई, इसे भी साथी फटावट कमेंट करें, जो इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं, होम रूल लिग की सुरुवाद किसके दौरा की गई थी, यहाँ पर एनी वेसन के दौरा, किसके दौरा, एनी वेसन के दौरा किया गया था, किसके दौरा, एनी वेसन के दौरा किया गया था, किसके दौरा, एनी वेसन, कब किया गया था, उन्हेशो शोला में, और इसके साथ कौन था, ती रग था, उन थे, ती रग थी थे, इन दोनों के साथ मिलकर इसकी सुरुवाद की गई थी, कभला है ढांडी कूच का प्रारम कभ हुआ ढांडी कूच का प्रारम कभ हुआ तेक ठीक बाद में गेले बाद में डांडी कूच प्रार्राम हुआ वर्धा से हरिद्वार्ष पूना से साबर मती से कहां से हुआ जवाब जलो दिजेगा शबी साथ है जहाब इस वीडियो को देख रहे हैं न जल्देनी कॉमेंट करेंगा अब बताईए लिए डांडी कोच अगर हम बात करें तो कव अथा कहां से साबर मती मोश इंपॉटेंड शाबर मती अई ध्यान से देखते हैं देखें 12 मार्च उनेशो तीशकों 12 मार्च 1930 को गांधी जीन अपने 99 समर्दकों के साथ साबर मती श्तित अपने आश्रम से लगब 322 की मीग दूर डांडी के लिए प्रस्थान किया लगबग 24 दिनों बात 6 प्रण 1903 को डांडी बहुचकर गांधी जीने नमक कानून तोड़ा ठीक है कब 6 प्रण 1903 को कित्ते दिन के बाद 24 दिनों के बाद ठीक इस प्रस्थान का उत्तर क्या होगा डीस का राइट एंसर होगा जब तक तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं चलिए अगला सवाल आपके बीच है भारत और पाकिस्तान की बीच कौन सी सीमा रेखा है मुझे नहीं रखता किसी के यहां पर वल्ती होगी को ऐसा भी है क्या जिसको लग रहा है प्रश्ण गलत हो सकता है अगर मैं यहां सवाल कूछ कि बांगलादेश जी हां बांगलादेश और भारत के बीच कौन सी सीमा रेखा है तो क्या होगा बताइए तो द्यान देश का नाम सुनते आखे लाल हो जाती है तो यादर खिएगा भारत और बांगलादेश की बीच यहां पर एक प्रश्ण आपलों हमेशा यादर खिएगा भारत बांगलादेश इसके बीच भी रेट के लिए क्यों तो कि जिसमें वरतमान बांगलादेश पूरी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता है ठीक है ठीक पूरी पाकिस्तान चलिए आगे चलते हैं स्पोर्ट करिप्सन क्या थे कॉमेंट बताईएगा पांडो की पतनी द्रोपती पांचाली अर्थाथ पांचाल कि नारी के नाम से भी जानी जाती वरतमान समय में पांचाल किस नाम से जाना जाता है पांचाल कल का है काच का अभी का यहाँ पर पांचाल कौन है बते कमेंट करें बते यह सभी सौती यार इतनी मदद कर सकते हैं लोगों तो वीडियो को पोचा दीजेगा इतनी काम करिएगा आप लोग कि यह जो क्लास चल लए है न इसे बस लोगों तो पोचा दीजेगा बस पांचाल किनारी से भी किनारी के नाम से भी जाना जाता था वर तोंसे पांचाल पंजाब को क्याते हैं बनाने है अगला पैशन है काला पैगोडा के नाम से प्रशिद इमारत कों सी है काला पैगोडा के नाम से कौन से प्रसित इमारत है बताइए सब लिए फिटापट कमेंड करिएगा सवाल को जबाब को लेकर काला पैगोडा के नाम से प्रसित इमारत क्या है अंकोरवाट का मंदिर, विश्णात का मंदिर, कोणार का सूरु मंदिर, मिनाक्षी मंदिर कोणार का सूरु मंदिर कोणार का सूरु मंदिर इस प्रस्ने का सही जिवाब को क्या होगा? कोणार का सूरु मंदिर इस प्रस्ने का सही और आई टेंसर होगा किस पहर में राग भेरवी ग्यान सरवादिक उप्यक्त माना जाता है बताई ज़ली कमेंट करके किस सहर में राग पहरवी कोणाय का सूर मंदिर कहां पर है लुट्र करें जित्ते लोग वीडियो को लाइट देखने चाहिए पेश्बूक पेचा यूटूब पर जहां बीदेख रहे हैं जब आप जरूर्द देजएगा जित्ते लोगों लाइक नहीं किया आपको लगता को लाइक करने कुसका सुबा का है ठीक है अगला है किस देश ने रंग भ्यद की नीथी अपनाई I am इंपॉटेंड प्रश्ण नमबर 13 किरस्ट ने सबी साती कोमेन्ट कर दिये प्रश्ण का देखने की ठीक है दो में बताई गाने vou fret जहां बी-थे यरु और कि यह दच्छन अफ्रिका है ठीक रंग्भेट किरीती कौन अपना ही दच्छन अफ्रिका है चलिए आगे चलते हैं अगले प्रेश्ण की तर्फ कभी-कभी तो लगता है कि अलाइक करने वाले अच्छे हैं कम सक्कम इतना आते हैं वीडियो को खोले भी नहीं वालाइक कर देते हैं एक आप लोग हैं लगातार मेहने से पढ़ते लेकिन बटन नहीं देवाते हैं अलाइक ही कर दीजिए भाई आप लोग इराग के किस सहर में श्रियाओं का प्रीद अल् असकरी का पूजास्त all श्तित पश्रा में अ कहां पर बसरा में मुहम्मध लए इसलाम धर्म के नियु कि उनका जन्म कब हुआ था हजर्द मुवम्मस सहाफ का जन्म 570 इसमिन और नमनी भूवा था छासुदस में मक्का के पास हिरा नमक गुभा में ज्यान प्राप्त हुआ कब 610 में हिरा नमक अस्थान पर उन्हें क्या होता है ज्यान की प्राप्ति होते है ंए छास्सो यह सलंधन के परवर्गत को 5 360 में इन्हें मदीनघ के दफनाया जाता चलिए ओगे चलते हैं अगले पुर्भीशमूधी ऩरद कौन सा कितिम बंदर गा इस्थित है पूर्भीशमूधित्ड़क पर कौन सा बंदर गा इस्थित है पूर्भी समुद्रेट पर कौन सा किती मंदर्गा इस्थी थे कोल काता यह हुगली ने देखे बाएं किनारे पर यह भारत की ही नहीं संपूर्ण डच्छ एसिया का इत्प्रमुक बंदर्गा भारति रमध्रिक व्या पार का पूर्वी द्वार कहा जाता है इस बंदर ग्रा से बारी वस्तों गवारता है कि ठीक है मैं नईए वेली ताव बिद्दु इस्टेशन किस राजी में इस्थीत है बतकुं ज़्यक कि नेई वेलिता विदूद इष्यस संट किस राज़मे स्थीत भाई नसे हैं कि अथे १ार्वर कहा पर तो कि छो है लेक्नाइट के उपयूज विदू अच्पाद आनि वेलिट मेड़ विदूद के चलता है है भीज़ी सिटेशन सेरे बेज़े Bergami रोप आती ह bets कि एक इसकर चत्रव श्चनिय करें तो पो अधर कौन सारच चानि का मुख्य उथपादक है कौन सा राज और युदि मनिका उत्पादक है है मत्यारीत से क्में तुछ कि सभी लोग फटापट कमेंट करें कि बताई जली से कमेंट करके आए इसमें देखते हैं हम लोग प्रस्टंबर 18 में क्या है यह होगा हमाचल प्रदेश और मद्र प्रदेश यह और भी दोनों हो अगर इस बात को हम लोग देखें तो साध हमें और आपको बात पूरी अच् कया कहते है शुर्मा करें हो जो एकथिन नामखरेंश प्रस्टंवर प्रदेश कांगडा आता है मद्र प्रदेश में जवल पिनीए Спे कि जब कांगड़ा और जब पुह इसका उप्योग आगोसर बनाने में बंदूप में तुद्पिस ट्यूप विद्धु तार कार्थूथ आधी बनाने में किया जाता है कि ठीक है कि चलिए आगे चाहते हैं अगले प्राश्ण की तरह कि प्रश्ण नंबर उननेश सहुत राज अमेरिका नगा डिट्राइड किस नाम से विख्यात है बहुत इंपोर्टनी सवाले बार बार पुछे जाते हैं बदाई जले से जी हम आउनलिंग क्लास से नोट्स के संबंद में अगर आपको कोई जान कर रिशीर इलनी पी दुर्गेश के आफिस के नंबर पर बात कर सकते हैं यह जनपूर जनपत के सिराज हैं से आपके लिए लाइब देशित में राश्टित में चलती है मेरे द्वारे निसुल क्लास आपके लिए जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं यहाँ पर होगा मोटर गाड़ी यह बहुत यूनिक प्रेस्टन डेट्र होते हैं ब्लाइक पंगोडा ब्लाइक पैगोडा किस देश अस्थान में अपस्तित है कि बताईए कि अधिश्य विल्वडवड कमने करके कहां पर है अभी उपर हम लोगों ने पढ़ा था है यह शूर मंदिर को ब्लाइक पगोडा कहते है क्या कहते है शूर मंदिर को कोनार के सुर मंदिर है ठीक है यह 13 सतादि में राजा नर्सिंग दियो ने कर आया था किसने राजा नर्सिंग दिए नरसिंग शीटी आफ गोल्डेन गेट किस नगर में वस्तीत है कहां बताईये सेंट फ्रांसिसको कहां पर है यूएश्य कहां पर है यूएश्य में कहां पर है यूएश्य में है ठिट कि चलते हैं अगले प्रेश्ण की तरफ कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं दिसांत्री या मुत्तर क्या होता है इदे इंपॉर्टन प्रस्ण है भोगोल का प्रस्ण है और मुझे लगर आप सभी उसका जवाब देना चाहिए यूए जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं अब की बार एक सीट हमार देखिए मुख्या मुत्तर से किसी अस्थान की पूरी दोरी बीस प्रस्ण का सही जवाब होगा क्या होगा बीस प्रस्ण का सही जवाब होगा ठीके क्या होगा बीस प्रस्ण का राइट एंसर है आगे चलते हैं परवती वाई मंडल निम्नित कारणों से लेटेंगे आपको सरकाई सिच्छक बन रहा है इतनी तो मदद कर सकते हैं परोती वाई मंदल निम्न में से किस करा ठंडा होता है टेलीग्रम जायन कर लिए कि वहाँ प्रश्ण बैंक की सिरी चलती आपके लिए सभी लोग के लिए तेज की बात करें उचाही उचाही कर किसी स्थान का चांस परिचायक होता है अब समय किसका होता है कि मतई सबी लोग किसी स्थान का चांस परिचायक होता है 24 उत्तर क्या हो तापमान इसका होगा तापमान भारत के राष्ट पती को पदी की सफ़र कौन दिलवाता है राष्ट पती को पदी की सफ़र कौन दिलवाता है लिए अगर आप लोग नहीं सपोर्ट करेंगे तो हम जल्दी खतम करेंगे भाद के जो राश्चपती होते हैं उन्हें भाद का मुखिनादी चीप जेश्टिक आफ इंडिया सफ़त दिलाता है अगर मुखिनादीस नहीं है तो जो वरिष्ट इनादीस होते हैं वो सफ़त दिलाने का काम करते चलते हैं आगे कि बित आयोग का गठन होता है परते एक चोथे वर्ष पांचया दसे वर्ष चठे वर्ष कब कब होता है कि अचे और मताइए ले खें और यह का जो शेगए अज़िया कुना कब कब होता है इसका और इसका अनुशे 2,000 अस्ती में कि काहां अनुशे 2,800 कि और इसमें एक अध्यच और चार अन्यसा दश्च वर्ष तब होता कि नुक्त कैसे अध्यच और चार अन्यसादाश इसके होते हैं । इसका उत्तर के होगा यृओ श्यच्छ दूसोपार्ष या ला-ध्यच उर्च्रक एगले पर सेंगी तरव जान दीजेगा यहाँ पर प्रश्न है आपका वह कौन सा नुछेद है जिसके द्वारा भारत का राष्टपती राजिका प्रसासन अपने हाथ में ने सकता है जिसे आप राष्टपती सासन के नाम से जामते हैं सब लों कमेंट करके बताएगेगा जित्तों वीडियो को लाइद लेख से यह आपात उपन्ध है बाहे युद्ध या अन्य कोई स्थिति उत्पन नहीं किसी भाग में या संपूर भात में लगा जा सकता है यह राष्टपती सासन 356 किसमें 356 क्या होगा 356 इसे हम राजिका प्रशाशन इसे हम राष्टपती सासन कहते हैं किस अनुषिद में 356 में 100 रुपई के नोट पर किसका अस्ताच्छर होता है एकदम आसां सपच्छन है देखे वित्यमंत्री के सचुजय होते हैं इस पर एक रुपई है ऐसे आर्बियाई के गवर्नर क्या होगा अर्बिया होना चाहिंए एक किसी पर अधारीत है यह किसी पर अधारीतelles पूछेगा तूपह अपका सत्तर पोशन है लेकिन अगर कि सेक्टर ने जा आए तो वह सेवा चित्र क्या होगा मैं हैarl इस सोब्बर को विज्य डियोस मनाये जाते है क्यों उनएज सोकतर को पाकिस्तान की विरुद बेजय लजश को ठिक है पाकिस्तान की विरुद बेजय डिवर्ष की रोभने ठिक है चलते हैं अगले प्रश्णी की टरह दिशंबर को सुचित करने के लिए क्या मना जाता है जब आप जरूर दिजिएगा कि सभी साती जो लोग वीडियो को लाइक देख रहे हैं कॉमेंट जरू करिएगा चाहे से फिल्बूक पर चाहे यूटूब पर देखिए एक दिसंबर को अठस दिवस मनाया जाता है अठस दिवस को रुप में मनाया जाता है काधमपरी के रचे औरो कोन को काधमपरी नमक पुस्त किस ने लिखा है एकदम आसां से पृस्टे वारभण आपने लिखा है किसने वाडबट जो वाडबट थे यह हर्स के दरबारी कभी थे इन्होंने हर्स चरित भी लिखा है कादमबरी कि वह हर्स चरित यह इनकी प्रमुक पुष्ट के हैं जो परिच्छा में सबस्यादा पूछा जाता है अगला है । आप आप के अलीस इन वंडर लैंड है अलीस इन वंडर लैंड नाव खुस्त र क्षने लेकि हैं ओत्ए माई चरह अ है ऑक tame देक है प्हुबाब जरूर दीजैघक है अभी सथ कि जीवन कथा सब्संबंदित है सभी ज़रूर जवाब देज़ेगा एक दाम सरल प्रशन है एक दाम महसाने प्रजेंट आप मैंड को उपर है अगर आप सरकारी से इच्छब बनने जा रहे हैं ऐसे प्रशनों को जवाब आप सभी को देना चाहिए अब मैं उम्मीद करता कि आप सभी लोग इस प्रशन का जवाब जरूर देंगे क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं कि बताई से भी लोग फटावाट कमेंड करके लिखें लेक जो किसी ब्रती द्वारा किसी अन्न के जिवन के घटनाय के विशे में हो माने इस प् अगला मुना लीशा जो ला जी आ कंडा के नाम से जाना जाता है किसके दौरा रंग आद्या जवाब जरूर दीजेगा बताई से भी लोग फटावाट कमेंड करके चाहिए से फेट्बुक के देख रहे हैं चाहिए यूटीब पर देख रहे हैं जहां में देख रहे हैं जवाब जरूर दीजेगा सभी साथी देखे एक प्रसनि किसी ने पूछा है कि कादंबरी का अर्थ क्या होता है तो कोकिला होता है ठीक है जो एक काले रंग का पच्छी होता जिसकी आवाज बड़ी सुरीली होती है ठीक तो कोकिला होता है कि 35 प्रस्रें का जबाब है आपका यह है लिए नाड़ो धा विंशी मोश इंपोर्टेंट है 35 क्या होगा इनके बार में थोड़ी बाते बता दें यह फ्लोरेंस निवासी लिए नाटी का जन्म 402 में इनका जन्म हुआ था इनके चित्रों में लास्ट सफर और मोना लिशा प्रमुक है मोना लिशा किसी सुन्दरी का चित्र नहीं है लेकिन उस साधान दिखाई पढ़ने वारी महिला की रहस्त में मुस्कान का अर्ट आज भी दर्शकों के लिए रहस्त बना हुआ है माइकल एंजेलो कलाकार, मुर्तिकार, अस्थापतिकार, इंजिनियरों कभी इसका महत्वपूर्ण चित्र लास्ट जजिमेंट है ठीक है इस प्रशन का उत्तर चुह होगा वह इसका सही जवाब है अंतराची सत्भावना के लिए नेहरू पुरुसकार का प्रथम विजेत कौन है जी हां यह पुरुसकार सबसे पहले 1665 में 1665 में भूत पूर सनुतराशन के महा सचुर यू थाट को दिया गया किसको यू थाट को दिया गया ठीक कार मद्य का कई अर्थ होता है सराप भी होता है कोपिला भी होता है ठीक अब आप ज्यादा जान कहा रहे तो कोई बात नहीं ठीक और ज्याता जान कहा रहे है तो घर वैट के अपना ग्राण रख्यर है देखें जूल्स रिमेट प्रुसकार का संबन्द किश्चे है ठीक वाई जो ज्यादा ग्यानता है नो अपने ग्यान को रखे रहे हैं पर को हो सकता है वो ग्यानी चंद है कि हम जरह कोई बता है काधमी का मतलब को किला नहीं होता कि चैंट की लोग है जूल्स रिमेट प्रसकर का संबन्द है क्या होगा होता है कि यह फूट बॉंट्वाल से किस्से निर्ट्वाव और ऑदिल्पर का है कि छाली से कॉस्चन करांगे यहां पर आपर को पौट संग्या किस खेल के साथ संब्द रखती है 38 यह विलियर्डर्स जो विलियर्डर्स क्येद होती है उसके साथ यह संब्द रखती है अगला अगला है प्रथम अधिकारी क्रिकेट टेस्ट मैच कब खेला गया जल्दी जी कॉमेंट करें बताइएगा देखिए सभी लोग ऑनलिंग क्लास और नोट्स के संब्द मगर कोई जानकारी चीए इलनी पी दुर्गेश की ऑफिस के नंबर बात कर सकते हैं मेरी क्लास आप है ठीक है यह जोनपुर जनपत के सिराजेहिं से आप सभी के लिए लाइब चलती है मेरी क्लास लिस्टों होती है सभी लोग टेस्ट की सिरीज के लिए टेलिग्राम ज़रु जोइन कर लेंगे दुर्गेश सरसाच करके एलर्निंग विद दुर्गेश को अगला 49 का अगला सवाल भाति रेलवे कानुशंधान अभी कल्प और मानक संग्टन किस अस्थान पर है इसका उत्तर होगा लखनो क्या होगा लखनो इस प्रश्ण का सही जबाब होगा ठीक आप लोग सारे प्रश्ण की सिरीज को देख लीजेगा भात की भुगोल के 18 सिरीजे उससे आप सभी लोग पढ़ लीजेगा इसका नाम है भारत का महा भारत सिरीज उसके बाद उसके बाहर आपके एक भी प्रश्ण नहीं आएगा अखो से किस वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों को शेर कर दीजेगा आज हम लोग चालीज ही करतें क्योंकि कल जुड़े रहेगा ये क्लास के साड़े नो बजे चलती हैं बाकि सभी क्ल क्लास के लिए लगने दुर्गेस पर जुड़े रहेगा साड़े नो बजे क्लास तब तक मत करेगा जब तक सलेक्शन नहों जाए एक दू पेपर आपके लिए इस्ट्रा होगा बस तीन-चार दिन आपके त्यारी में कर रहा हूं उसके वज़ा से मैं आपके लिए लही ल जरू करेएगा इसलिए बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी फेस्बुक पेज इलने बीद्रगेस इस्टा ट्विटर पर जूड़े रहेगा ठीक बाइबाय जैहिंद जैभारत किसी भी समस्या के लिए टेलीग्राम इस्टाग्राम पर दुर्गेस सर्च करके जूड़े जिन आपको जल्दी मिलेगी उस पर काम कर रहे है थोड़ा बैसता ज्यादा है समय नहीं मिल पा रहा है इस वज़े सापी क्लासे नहीं हो पा रहे है वीडियो को सेर करना ना भूलेगा अगर लाइक को बटन नहीं देवाए तो लाइक जरू करिएगा आपकर क्लास पसंद अपने साथी को चुरू करेगा ठीक है जनपर जनपत के सिराज हिंद से मैं आपके वीच था बद्बद धन्यवाद आपको बाए बाए जय हिंद जय भारत आज चाली से पढ़ लेते हैं